Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं Tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपना second chapter forms of business organisation start करेंगे और काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें सीखने को मिलेंगी। तो देखो कितने टाइप से बिजनेस किया जाता है। सबसे पहला टाइप है गाइस Sole Proprietorship, यानी कि जहाँ पे एक अकेला बंदा बिजनेस को करता है, काम को स्टार्ट करता है और पैसा कमाता है, राइट। दूसरा होता है पार्टनरशिप, जिसमें हम किसी के साथ मिलकर काम करते हैं। थर्ड होता है गाइस hindu undivided family, जिसमें बेसिकली आपको ये इंडिया में ही देखने को मिलेगा, जिसमें हमारा कोई पुश्तैनी काम चलता आ रहा होता है, पारिवारिक जिसे हम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है गाइस हमारा कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, यानी कि जिसमें हमारा बेसिक एम जो होता है गाइस वो सर्विस मोटिव होता है कि एक दूसरे को चीज़ें सस्ती मिल सके, एक दूसरे का भला हो सके। उसके बाद होता है कंपनी, जो कि आप सभी को सुनने में बहुत आता है, ये ये वो कंपनी है, ये ये कंपनी है, लेकिन कंपनी होती क्या है जिसमें बहुत सारे लोगों की गाइस इन्वेस्टमेंट लगी होती है, आउटसाइडर इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स होते हैं, उन्हें हम कंपनी कहते हैं। तो इन सब के बारे में डीपली पढ़ेंगे, कैसे कंपनी को आइडेंटिफाई करोगे, कैसे आपको पता चलेगा ये पर्टिकुलर चीज़ आपकी सोसाइटी है या hindu undivided family बिजनेस है, तो उन सब चीज़ों के बारे में आज हम पढ़ना सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपने बेसिक चीज़ से स्टार्ट करते हैं, that is sole proprietorship, right. So sole proprietorship जैसा नाम है वही उसका गाइस मीनिंग भी है। सोल प्रोप्राइटर मीन सोल मतलब क्या होता है, अकेला, प्रोप्राइटरशिप मतलब ऑनर। तो यानी कि यहाँ पर एक अकेला ऑनर होता है, यानी कि जो भी बंदा अकेला काम करता है, अकेला कोई बिजनेस स्टार्ट करता है, तो उसे हम Sole Proprietorship कहते हैं। आपके आसपास बहुत सारी दुकानें हैं, मतलब मुझे तो इसका एग्जाम्पल देने की ज़रूरत ही नहीं, आपको पता है आपके आसपास बहुत सारी दुकानें हैं। कितनी दुकानें होंगी, बहुत सारी, जहाँ पे अकेले अंकल काम कर रहे हैं और उनके साथ उन्होंने एक लड़का रखा होता है जो उनकी हेल्प, मतलब एक हेल्पर टाइप, जो उनकी हेल्प करता है, सामान उठा उठा के आपको देता है, जहाँ से आप दूध लाते हो, ब्रेड लाते हो। ये क्या है, एक Sole Proprietorship बिजनेस है जिसमें उन्होंने अकेले उस काम को स्टार्ट किया है, ठीक है। अब sole proprietorship refers to a form of business organisation. एक किस टाइप की ऑर्गेनाइजेशन है guys, which is owned, manage and controlled by an individual, जो कि ओन्ड यानी कि जिसका ऑनर, जिसे मैनेज और पूरा कंट्रोल करके कौन चलता है, एक individual. Who is the recipient of all profit, जिस जिसको सारा प्रॉफिट मिलता है, and bearer of all risk, और रिस्क भी उसका, यानी कि कमाएगा तो भी उसका नुकसान होगा तो भी सारा उसका है, उसे हम क्या कहते हैं, Sole Proprietorship. तो इजी सी डेफिनेशन याद कर सकते हो आप, एग्जाम में पूछी जाती है। इसके बाद है गाइस इसके फीचर्स।
राइट। तो फीचर्स में देखो, फर्स्ट है फॉर्मेशन एंड क्लोजर, यानी कि Sole Proprietorship को स्टार्ट करना आसान है, कोई ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटी नहीं होती है इसमें, आप आसानी से इसे स्टार्ट कर सकते हो, कोई प्रॉपर लॉ नहीं बन रखा इसके लिए कि भाई Sole Proprietorship उसके अंदर आती है, हमें ये ये चीज़ें करनी होंगी, नो, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो आप इसे आसानी से स्टार्ट कर सकते हो। बट ये है कि कुछ ऐसे Sole Proprietor होते हैं जिनमें हमें लाइसेंस की ज़रूरत होती है, जैसे अगर आप शराब का काम खोलना चाहते हो तो उसमें आपको लाइसेंस, या फिर कोई ऐसा डेंजर काम है जैसे कि केमिकल एंड ऑल का, तो आपको ऑफ कोर्स लाइसेंस लेना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद है गाइस, यानी कि आसान तो होता है इसे स्टार्ट करना, क्यों? क्योंकि नो सेपरेट लॉ, ठीक है, जो प्रोप्राइटरशिप को गाइड करेगा। क्लोजर गाइस, बंद करना भी आसान है, जब आपका मन करे आप नहीं चला पा रहे बंद कर सकते हो आप, राइट। या फिर गाइस अगर बिजनेस डूब गया तब भी बंद हो जाता है। अब इसके बाद है guys unlimited liability. Unlimited liability का मतलब क्या होता है कि यानी कि इस बिजनेस की लायबिलिटी अनलिमिटेड है, बहुत बार यूज़ करते हैं गाइस। अनलिमिटेड का मतलब होता है कि अगर आ, बंदे के, यानी कि जो भी Sole Proprietorship है और उसको बिजनेस में उसका सपोज करो कि भाई डेट है दो लाख का, यानी कि डेट बोले तो गाइस उसके ऊपर देनदारी है दो लाख की, बट बिजनेस में सिर्फ एसेट है, पैसे उसके पास रखे एक लाख रुपए, तो अब एक लाख तो वो दे देगा, बाकी बचे एक लाख का पैसा कब देगा? तो उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी को, यानी कि उसके घर के सामान को भी बेचकर उस पैसे को पूरा किया जाता है, यानी कि वो घर से भी पैसा लाएगा और उस पैसे को चुकाएगा, तो उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी को भी यूज़ करते हैं इसमें, तो इसे बोलते हैं अनलिमिटेड लायबिलिटी, यानी कि उसके पर्सनल एसेट्स को भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद है guys third, sole risk bearer and profit recipient, क्योंकि भाई अकेला बंदा है तो भाई वही तो रिस्क बियरर होगा और वही प्रॉफिट रिसिपिएंट होगा, सब कुछ उसका है, लॉस होगा तो भी उसका, प्रॉफिट होगा तो भी उसका। कंट्रोल गाइस, तो Sole Proprietor है तो पूरा का पूरा कंट्रोल उसी का रहता है, वही सारे बिजनेस को चलाता है, वही देखता है, और उसको किसी भी चीज़ में किसी की राय लेने की ज़रूरत नहीं होती, ना ही किसी के अंदर दबाव में आके वो काम करता है। Fifth guys, no separate entity, यानी कि वो और उसका बिजनेस एक ही है, कोई सेपरेट एंटिटी नहीं है। जैसे कंपनी जो होती है गाइस उसको अलग माना जाता है ऑनर से, एक ऑनर की बहुत सारी कंपनीज हो सकती हैं, राइट, और कंपनी के नाम पर हमेशा केस किया जाता है, कभी ऑनर के नाम पे नहीं होता। बट यहाँ पर क्या है, क्योंकि वो अकेला बंदा है, वही बिजनेस को चला रहा है, तो वही उसकी पहचान है। अगर किसी बंदे को केस करना है तो वो उस दुकान के नाम पर नहीं बल्कि इस बंदे के नाम पर ही करेंगे, राइट, उसी को आके पीट डालेंगे, तो इसे बोलते हैं नो सेपरेट एंटिटी। इसके बाद गाइज हमारा जो सिक्स्थ है that is lack of business continuity, यानी कि इसमें क्या होता है गाइज, अगर बाय चांस बिजनेस में कोई भी नुकसान होता है या फिर आ, मर जाता है वो बंदा, कोई भी मिस हैपनिंग हो जाती है, तो वो बिजनेस बंद हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि भाई मालिक चला गया तो बिजनेस चलता रहेगा, मालिक के जाने के बाद बिजनेस को रोक दिया जाता है, बंद हो जाता है, ठीक है। इसके बाद है guys merits and limitation of sole proprietorship, क्या फ़ायदे और नुकसान है। तो जो अभी हमने इसके फीचर्स पढ़े हैं ना, इसी में इसके फ़ायदे और नुकसान देखो आपको पता चल जाएंगे। सबसे पहला तो गाइस क्योंकि वो एक अकेला बंदा है तो क्विक डिसीजन मेकिंग, यानी कि बिजनेस में जो भी डिसीजन लिए जाते हैं वो जल्दी ले लिए जाते हैं, किसी से पूछने की हमें ज़रूरत नहीं होती है। कॉन्फिडें-, कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, यानी कि जो भी हमारी इंफॉर्मेशन है वो कॉन्फिडेंशियल रहती है, हमारे तक रहती है, हमें उसे कहीं पब्लिश कराने की ज़रूरत नहीं होती। अब पब्लिश किस केस में कराना होता है गाइस, कंपनी के केस में। कंपनी अपना प्रॉफिट दिखाती है न्यूज़पेपर में ला के, बैलेंस शीट दिखाकर, लेकिन यहाँ पर उसे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद है guys third, ease of formation, यह भी आपने पढ़ा कि इसको स्टार्ट करना और बंद करना बेहद आसान है। डायरेक्ट इंसेंटिव, जो पैसा कमाएगा वो उसका है, उसे किसी के साथ शेयर करने की ज़रूरत नहीं होती। इसके बाद है सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट, यानी कि ये उसका गाइस एक, अ, खुद का बिजनेस होता है, खुद की मेहनत होती है, तो उसमें एक पर्सनल सेटिस्फेक्शन होता है कि भाई मैं जो कर रहा हूँ अपने लिए कर रहा हूँ, मेरे को किसी के लिए काम करने की ज़रूरत नहीं है। There is a personal satisfaction involve in working for one self, खुद के लिए काम करता है। लेकिन इसके नुकसान क्या है गाइस, देखो फर्स्ट लिमिटेड रिसोर्स, यानी कि उसके पास खुद के पास जितना पैसा होगा उसे उतने में ही काम करना है, वो कहीं से बाहर से नहीं ले सकता। Second guys limited life of a business concern, यानी कि अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उसका बिजनेस बंद हो जाता है, तो एक लिमिटेड लाइफ है उस बिजनेस की। उसके बाद है गाइस थर्ड आपका अनलिमिटेड लाइबिलिटी, यानी कि उस पर्सन की जो अभी हमने पढ़ा था अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है। यहाँ पर उसकी लाइबिलिटी जो रहती है वो अनलिमिटेड रहने वाली है, जो मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसके घर से भी सामान उठा लिया जाता है बिजनेस के डेट को पूरा करने के लिए, यानी कि बिजनेस की उधारी को देने के लिए। इसके बाद है गाइस लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी, इसका मतलब है कि भाई अकेला बंदा गाइस कितना काम कर लेगा, तो उसकी जो एबिलिटी है वो उतना ही काम कर पाता है, तभी वो बिजनेस जो है गाइस वो एक नॉर्मल एक छोटे स्केल पर रह जाता है, क्योंकि वो अकेला बंदा है और वो क्या-क्या चीज़ें मैनेज करेगा, ठीक है। इसके बाद है गाइस, अ, नेक्स्ट हमारा टॉपिक जो कि है hindu undivided family business, जिसे हम जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के नाम से भी जानते हैं, और बेसिकली ये सिर्फ आपको इंडिया में मिलेगा, ओनली इन इंडिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ही हम जॉइंट फैमिली का कल्चर चलता आया है, राइट। अब ये कैसा बिजनेस होता है गाइस, जिसमें हमारी एक फैमिली है, जिसमें हमारे परदादा काम करते थे, जिन जो परदादा ने काम स्टार्ट किया, किसी के अंडर काम नहीं किया उन्होंने, अपना बिजनेस स्टार्ट किया, फिर हमारे दादा ने किया, फिर पापा ने किया, अब हम कर रहे हैं। That is the joint Hindu family business, ठीक है। तो इसकी कोई स्पेसिफिक ये नहीं कह सकते कि कैसे पता चले, जहाँ पर पारिवारिक काम है गाइस वो जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस है। तो डेफिनेशन देखो इसकी, Refers to a form of organization wherein the business is carried and business is owned and carried by the member of the Hindu undivided family. यानी कि ओन वही उसके मालिक है और वही उस बिजनेस को चला रहे हैं, तो उसे हम जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस कहते हैं। अब गाइस इसमें जो सबसे बड़ा मेंबर होता है उसे कर्ता कहा जाता है। The business is controlled by the head of the family, ठीक है, who is the eldest member and is called karta। बाकी सारे मेंबर्स उनका इक्वल ऑनरशिप राइट होता है प्रॉपर्टी में, जो कि एंसेस्टर प्रॉपर्टी यानी कि हमारे पहले से चली आ रही प्रॉपर्टी में, और उनको हम किस नाम से जानते हैं, को पार्टनर्स के नाम से जानते हैं। तो ये चीज़ हमें याद रखनी है। आज के समय में गाइस थोड़ी ये फैमिली हमें देखने को कम मिलती है क्योंकि अब लोग ज़्यादातर न्यूक्लियर फैमिली में रहने लग गए हैं, यानी कि अकेले। बट स्टिल इंडिया में फिर भी आपको जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस बहुत जगह पर मिल जाएगा जहाँ पे एक पारिवारिक बिजनेस चलता आ रहा है और उसकी प्रॉपर्टी में सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं, सबका इक्वल राइट होता है, कोई भेदभाव नहीं होता लड़की लड़के में, सब उस बिजनेस में पार्ट लेते हैं। अब फीचर क्या है गाइस, फॉर्मेशन। देखो इसको स्टार्ट करने के लिए हमें क्या चाहिए, सिर्फ दो लोग होने चाहिए फैमिली में और कोई हमारी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होनी चाहिए जो पुरानी हमारी प्रॉपर्टी चली आ रही है जिसके बेस पर हम काम कर रहे हैं, ठीक है। And the business does not require any agreement as a membership is by birth होती है, मतलब आपको मेंबर बनने के लिए आप उस परिवार के हो तो आप उसके मेंबर हो। हमारे इंडिया में इसके लिए जो लॉ दिया गया है उसको हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 कहते हैं, ठीक है। इसके बाद है गाइस अगर लाइबिलिटी की बात करें तो सबकी लाइबिलिटी लिमिटेड रहती है एक्सेप्ट कर्ता। कर्ता की लाइबिलिटी अनलिमिटेड रहती है, बाकी सारे मेंबर्स की लाइबिलिटी क्या रहती है, लिमिटेड रहती है। कंट्रोल गाइस, क्योंकि मेन जब हेड है फैमिली का तो कंट्रोल जो रहता है वो कर्ता के हाथ में रहता है, यानी कि जो भी मेन हेड होगा, जो हमारे बड़े दादा हैं अगर वो चला रहे हैं इस समय पर तो उनका रहेगा कंट्रोल, ठीक है। जबकि ये भी होता है कि आ, सबसे वो डिस्कस करके भी ले सकते हैं या फिर अपना डिसीजन भी सुना सकते हैं। कंटिन्यूटी गाइस, यानी कि ये बिजनेस चलता रहता है जब तक कि हमारे पीढ़ी दर पीढ़ी हम लोग चल रहे हैं। The business continue even after the death of the karta, क्योंकि वो उसकी डेथ होती है तो उसका बेटा बन जाता है, उसकी डेथ होती है तो उसका बेटा बन जाता है, इस तरीके से चलता आता है। उसके बाद है माइनर मेंबर, यानी कि गाइस जब बच्चा पैदा होता है तभी से इस बिजनेस का वो मेंबर बन जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। इसके बाद एक छोटा सा कंसेप्ट है guys, gender equality in a joint Hindu family, यानी कि लड़का लड़की दोनों का प्रॉपर अधिकार है। वो हमें कहाँ से मिलता है, हिंदू सक्सेशन एक्ट 2005 में जो अमेंडमेंट हुई है, यानी कि जो चेंजेस हुए हैं उसके हिसाब से लड़का और लड़की दोनों का बिजनेस में प्रॉपर्टी में इक्वल राइट है, ठीक है। सो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।